पुतिन के सामने बहुत बड़ी चुनौती आ गई है जो हमला आज तक जैलेंज की मॉसको पर नहीं कर सके उससे भी बड़ा हमला इसलामिक स्टेट ने कर दिया है 140 से ज्यादा लोग इस हमले में मारे जा चुके हैं हैरानी की बात ये है कि फाइरिंग करके हमलावर भाग निकले और पुतिन हाथ मलते रह गए मॉसको के हमले के बाद पुतिन की सरकार ने बहुत बड़े बदले का ऐलान कर दिया है मॉसको में जो हुआ वो रूस के अंदर 20 सालों में कभी नहीं हुआ था एक कंसर्ट हॉल में इसलामिक स्टेट के आतंकियों ने 80 से ज़ादा रूस के नागरिकों को बेरैमी से फाइरिंग कोल कर भून ढाला पुतिन के पास एटम बम है पुतिन के पास दुनिया की बेश कीम्ती महंगी मिसाइले है पुतिन के पास ऐसी शैतान मिसाइल है जो एक बार में दुनिया के एक दर्जन ठिकानों पर परमाडू हमले कर सकती है पुतिन के पास ऐसी तोपे हैं जो दुश्मन के बड़े बड़े किलों को तबाह कर सकती है पुतिन के टैंकों का खौफ रूस के दुश्मनों को न जीने देता है ना मरने देता है पुतिन के पास लड़ने वाले ऐसे खोखार पौजी हैं कि पुतिन की सत्ता को चुनौती देने की हिम्मत किसी में नहीं लेकिन एक आतंक्वादी संगठन ने पुतिन का सारा घुरूर तोर दिया इस्लामिक स्टेट खोरासान के आतंक्वियों ने रूस की पूरी सुरक्षा व्यवस्ता को घुठनों पर ला दिया पूरी दुनिया में इस बात की चर्चा हो रही है कि आखिर कैसे रूस के अंदर रूस की राजधानी मौस्कों में इतना बड़ा आतंक्वादी हमला हुआ और पाँच आतंक्वादियों ने असी से ज्यादा रूस के लोगों को मार कर आराम से कार में बैठ कर भाग निकले आखिर रूस के अंदर इसलामिक स्टेट के आतंक्वियों ने एतने बड़े आतंक्वादी हमले को कैसे अंजाम दिया आखिर इसलामिक स्टेट की रूस के राश्रपती व्लादे मिर्पोतिन और रूस की सेना से क्या दूश्मनी है आखिर क्यों इरान पर हमले करने बाला यही संगठन अब रूस के नागरिकों के खून का प्यासा हो गया है क्या योकरेन और रूस के बीट चल रहे युद्ध से भी इस हमले का कोई कनेक्शन है आखिर इस युद्ध को लेकर जैलन्स की पर बड़े बड़े सवाल क्यों खड़े किये जा रहे हैं अब इन सवालों पर हम चर्चा करने वाले हैं लेकिन सबसे पहले हम आपको बताएंगे कि आखिर मॉस्को में हुआ क्या था रूस पर ऐसा खतरनाक हमला ना कभी देखा ना कभी सुना तस्वीरें बेहत दिल डहला देने वाली हैं रूस की राजधानी मॉस्को के अंदर एक कंसर्ट हॉल चल रहा था म्यूजिक फेस्टिबल हो रहा था इसमें बच्चे, महिलाएं, सभी आम लोग शामिल थे तभी अचानक इस्लामिक स्टेट फुरासान के पांच आतनपादी फ्वाजित रेस पहन कर कंसर्ट हॉल के अंदर दाखिल होते हैं हॉल में इतने सबदस धमाके हुए कि पूरे इमारत की चट बरबरा कर नीचे घिर गए हॉल में खयामत तोटी हुई थी लोग अपनी जान बचाने के लिए बिल्डिंग के क्वालेट में जातर और दूसरी जगों पर छुप गये थे लेके बुट बार, जो बाना ज거र बारा की बहोंच के बहोंचे बहोंचे घोटे आड़ी से मारेका Следователи также уже приступили к работе с подозреваемыми в совершении преступления, которые были задержаны спецслужбами и правоохранительными органами в Брянской области, недалеко от границы с Украиной. Необходимую помощь окажем всем, में इसaste वहारो लागया koş静। में इसजी के पाइंनती हैं। प्रानेन starters व्रोगरों य कि से दो weiteren कि तो या सब्एंडी हैं ढ달6व। वेंस अमुआ तना को को वहां है 24 अवया वाल रिश थाम जूडों अब्हां है bodu सबसे बड़ी बात यह कि आतंगवादी बहुत आराम से लोगों को मार कर मासूमों को गोली से छन्नी करके आसानी से कार में बैठ के निकल बेटे प्iumsका आतंगवादी निक्यान फोला है सबसे हरान करने वाली बात ये है कि रूस के अंदर सेक्योर्टी एजनसियों से इतनी बड़ी चूक अमेरिका के द्वारा सावधान किये जाने के बाद भी होई है अमेरिका ने एक महीने पहले ही रूस की सुरक्षा एजनसिय को ये सूचना दे थी ये खुफिया रिपोट्स है कि अफगानिस्तान में एक्टेव इस्लामिक स्टेट के आतंकवादी रूस के भीड़ भाड़ वाले इलाकों को बहुत बड़े आतंकवादी हमले की प्लैनिंग बना रहे है अमेरिका ने रूस के अधिकारियों को तो इस बात की जानकारी दी थी इसके अलावा रूस में मौझूद अमेरिका के भूताबास से भी अमेरिका के नागरिकों को अलोड जारी किया गया था कि आतंकपादी हमले से सावधान रहें और भीड भाड़ वाले इलाकों में जाने से बचें रूस की सुरक्षा एजनसी के इसला परवाही ने रूस की सरकार को चौखा दिया है अब रूस के सामने चौनोती ये है कि वो आतंकवादी हमला करने वालों को फौरं गिरफदार करे रूस की सुरक्षा एजनसी इस सुरक्षा के लिए जी जान लगाए हुए है ग्यार लोगो गिरफदार भी किया गया है और ऐसी संभावना बताई जारही है कि गिरफदार लोगो मे वो लोग भी शामिल है जिनोने कंसर्ट वाल मे घुसका अंधा दून वारी तर्दे आसी सीजादा लोगो को मार दिया और प्रेर सो सीजादा लोगो को पायल कर दिया परोओदे ओंडोर कंसर्ट वाल को जी ए इंद वेशिति वीशितन वीशिशविक्स रादिश वीश्वार लोगो कि अपेषिपसी के लारी वीशिधस का मेष्ट की लोगोगो कि भी एंपी याल आवाल से ओना वया है बालिस्तिकरा गी मिलग खुरासान नाम उस क्षित्र के पुराने शब्द पर रखा गया है, जिसमें इरान, तुर्पमेनिस्तान और अफगानिस्तान के कुछ हिस्से शामिल है। सैनिकों की वापसी के बाद से अफगानिस्तान में इसलामिक स्टेट खुरासान जैसे आतनकी संगठोनों के खलाब खुफिया जानकारी विक्सित करने की उसकी ताकत में कमी आई है। के आतनकियों ने काबुल में रूसी दूताबास पर एक घातक आत्मगाती बम विस्ट फोर्ट की जिम्मेदारी ली थी। ये आतनकी संगठन साल 2021 में काबुल के अंतराश्री हवाई अटे पर हमले करने के लिए भी जिम्मेदार था। जिसमें अमेरिकियों की निकासी के दौरान 13 अमेरिकी सैनिकों और कई नाघरिक मारे गए थे। यहां सवाल यह भी उठता है कि रूस की आर्मी से इसलामिक स्टेट खुरासान की आखिर क्या दुश्मनी है। इसलामिक स्टेट रूस के राजपती पुतीन का जमकर विरोत करता है क्योंकि पुतीन ने साल 2015 में हस्त चेप करके विपक्ष और इसलामिक स्टेट के खलाब राजपती अल असद का समर्थन करके सीरिया के गहरुद में अल असद को निर्नायक जित दिलवादी थी। यहां नोट करने वाली बात ये भी है कि इसलामिक स्टेट एक सुन्नी बाहुत संग्ठने और अल असद सिया मुस्लिम। पंजिला अपार्टमेंट की इमारत में भम विस्पोट हुआ। इस विस्पोट में 118 लोग मारे गये थे। यह हमला अपार्टमेंट इमारतों पर हुए 5 हमलों में से 1 था। जिसमें मौस्को और दक्षणी रूस में 2 हफ्तों के अंदर कुल 293 लोग मारे गये थे। 23 अक्रूबर 2002 को 21 पुरुष और 19 महिला चेचन वेत्रोहियों के एक आतनक्वादी ग्रुप ने मौस्को के टेब रोक का धियेजर में एक संगीत कारेक्रम के दोरान धावा बोल दिया था। और 800 से अधिक लोगों को बंधक बना लिया था। सुरक्षा बलों के साथ गति रोग दो दिन और तीन रात तक चलता रहा। लोगों की मौत हो गई और लगभग 50 लोग घायल हो गए। 6 फरवरी 2004 को एक चेचन आतनकी ग्रुप ने सुबा के व्यस्त समय के दोरान खचाखच भरे मौस्को मेट्रों में वम विस्पोट किये थे जिसमें 41 लोग मारे गए थे। को अपनी सत्ता दोबारा इस्थापित करने में मदद मिली थी। धरसल इसी साल जनवरी के महीने में इरान के अंदर कासिम सुलेमानी की मौत की बरसी मनाने के लिए सुलेमानी की कबरगा के पास भारी भीड एकठा होई थी। इरान की न्यूज एजनसी के मुताबिक उस्वक्त व्यस फोटकों से भरे दो ब्रीफ केस कब्विस्तान के बाहर में गेट के पास रखे गए थे। इनमें रिमोट कंट्रोल की मदद से ब्लास्ट किया गया था। कुछ रिपोर्ट्स के मुताबिक जब सेक्योर्टी फोर्स मौके पर पहुंचने लगी तो भीड में दूसरा धमाका हुआ। पहला धमाका इरानी सेना के पूरो जनरल सुलेमानी के गबर के पास हुआ था। कुछ देर बाद ही दूसरा धमाका हुआ। धमाके के बाद पूरा इलाका दहल गया। सुलेमानी की चौथी बरसी पर भारी संख्या में लोग कबर के पास जमा हुए थे। धमाके में 103 पर होए आतंकवादी हमले के अपराधियों पर बिना किसी दया भाव के कर्यवाई की जानी चाहिए। पर होए आतंकी हमली की निंदा की है। अमेरिका इस संबंध में जानकारी जुटा रहा है। योक्रेन या योक्रेनी लोग गोलिबारी में शामिल नहीं है। औिन किसी आतंकश Turp आतंक्श के निचान करें कि अपराधिर में जातंकर। करी येल्याया करी नसैना शुरूए को इतो इत bisa आता हैं? म Почему रिडिंगे का नहीं मुर्स कि अप्रत बाने को और धित if I can this was really just breaking before I came on out here, so we're gonna YouTube уг appar朗 guides, but I really would refer to Russian authorities to speak to it. Payee the images are just horrible and the इस हमले के बाद पोतिन घर में ही घर गए हैं ये हमलार रूस की सुरक्षा विवस्था पर बहुत बड़ा सवालिया निशान खड़ा कर गया है झाल खड़ा हैं झाल गए हैं जाल बहुत बाद प्राव प्राव सवा सवाप प्रेणा प्राव और बहुत बड़ा हैं जाए हैं